नमस्कार, मैं हूं सलामत अली और आप देख रहे हैं DRV NEWS. मुंबई और उसके आसपास में कोरोना के मामले अब भी सामने आ रहे हैं, क्या स्थिति है इस पर एक नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे वसई विरार की। वसई विरार में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर पिछले 24 घंटों में आठ सौ अट्ठावन नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक्टिव केस नौ हज़ार चार सौ बावन है। ठीक होकर अपने घर वापस लौटने वालों की संख्या छत्तीस हज़ार एक सौ उनतीस है। नौ सौ छियासी लोग की मौत कोरोना की वजह से हुई है। वसई विरार के बाद आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे भिवंडी की। भिवंडी में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर एक सौ चौरानवे नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक हज़ार नौ सौ साठ एक्टिव मामले बताए जा रहे हैं। सोलह हज़ार दो सौ उनासी लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं। छः सौ इकतालीस लोगों की मौत कोरोना की वजह से भिवंडी में हुई है। भिवंडी के बाद आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कल्याण डोंबिवली की। कल्याण डोंबिवली में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर पिछले 24 घंटों में एक हज़ार एक सौ बावन बानवे नए मामले सामने आए हैं। चौदह हज़ार दो सौ चालीस एक्टिव केस है। चौरानवे हज़ार तीन सौ तिरपन ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं, जबकि एक हज़ार तीन सौ दस लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई है। आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे उल्हासनगर की। उल्हासनगर में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर एक सौ चौंतीस नए मामले सामने आए हैं। एक्टिव केस दो हज़ार एक है। पंद्रह हज़ार दो सौ चौरासी लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं। वहीं 401 लोगों की मौत कोरोना की वजह से उल्हासनगर में हुई है। उल्हासनगर के बाद आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अंबरनाथ की। अंबरनाथ में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर पिछले 24 घंटों में 233 नए मामले सामने आए हैं। एक्टिव केस दो हज़ार पाँच सौ तिहत्तर है। तेरह हज़ार इक्कीस लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं, जबकि 350 लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई है। अंबरनाथ के बाद आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे बदलापुर की। बदलापुर में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर एक सौ इक्यासी नए मामले सामने आए हैं। एक हज़ार तीन सौ अड़सठ एक्टिव मामले यहाँ पर है। पंद्रह हज़ार तीन सौ छिहत्तर लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं, जबकि एक सौ तिरपन लोगों की मौत बदलापुर में कोरोना की वजह से हुई है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मुंबई से सटे मीरा भाईंदर की। मीरा भाईंदर में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो यहाँ पर पिछले 24 घंटों में 526 नए मामले सामने आए हैं। एक्टिव केस चार हज़ार दो सौ सतहत्तर है। ठीक होकर अपने घर वापस लौटने वालों की संख्या चौंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे है। वहीं 945 लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे थाने की। थाने में पिछले 24 घंटों की यदि बात की जाए तो पिछले 24 घंटों में थाने में एक हज़ार दो सौ सड़सठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि चौदह हज़ार चार सौ तिहत्तर एक्टिव मामले बताए जा रहे हैं। चौरानवे हज़ार एक सौ बयासी लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौट चुके हैं, जबकि एक हज़ार पाँच सौ उन्नीस लोगों की मौत कोरोना की वजह से थाने में हुई है। तो लगातार मामले सामने आ रहे हैं। सभी से गुजारिश की जा रही है कि वे दिशा निर्देशों का पालन करें और जो भी गाइडलाइंस जारी की जा रही है उसका सख्ती से पालन करें ताकि हम इस बीमारी से बच सके। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल DRV NEWS को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।